Hello everybody, my name is ashwanisharma. आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो और उस एग्ज़ाम के सिलेबस में अगर जीके है तो अच्छा खासा आपको तंग होना पड़ता है, आपको बहुत सारी स्ट्रेटजीज़ बनानी पड़ती है जीके को ख़त्म करने के लिए। लेकिन फिर भी एट लास्ट अगर 50 नंबर का पेपर है आपका जीके का तो उसमें से 5-10 नंबर पे सिमट के रह जाते हो आप लोग, भले ही कितनी भी मेहनत कर लो। जीके को टैकल करने के लिए एक स्ट्रेटजी चाहिए, एक प्लान चाहिए। जीके कभी भी इस तरह से नहीं होगी कि साल भर लगे हुए हो और बस सिलेबस ख़त्म करने के पीछे भागे हो जीके के, ऐसा नहीं होगा। जीके को टैकल करने के लिए आपको बस एक मिनिमम टाइम जीके को देना पड़ेगा और बाकी टाइम आपको अपने कोर जो आपके सब्जेक्ट हैं उनमें लगाना पड़ेगा। तो ये जीके की 2 महीने की स्ट्रेटजी है। सिर्फ स्ट्रेटजी नहीं दूंगा आपको, डेली आपको टास्क के रूप में मैं टॉपिक्स दूंगा और आपको वो टॉपिक्स कंप्लीट करने हैं। ये टॉपिक्स मैं दूंगा आपको पिनेकल की gs की किताब से। अगर आपके पास किताब नहीं है तो आपको मैं ये प्रोवाइड करा दूंगा पीडीएफ की फॉर्म में। साथ में आपको कुछ टेक्निकल बूस्टर दूंगा। टेक्निकल बूस्टर आपको दूंगा मैं टेक्स्ट बुक की टेस्ट सीरीज़ से। उसके अंदर पीवाईक्यूज़ होंगे SSC, CGL के, जेई के, सीएचएसएल के, सीपीओ के, अलग-अलग एग्ज़ाम्स के, जो कि जिसके अंदर आपका जीके साथ में करंट अफेयर भी कवर हो जाएगा। साथ में टेस्ट सीरीज़ आपकी हर संडे को टेस्ट सीरीज़ ली जाएगी जिसमें जीके भी आपका पार्ट होगा, तो आपकी वहाँ से प्रैक्टिस भी हो जाएगी। 2 महीने की स्ट्रेटजी है। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम को फॉलो कर रहे हो, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, अगर उसका सिलेबस जीके है और साथ में Reasoning भी है, तो इन 2 महीनों के लिए अगर आपने टास्क फॉलो किए तो बहुत आराम से आपकी तैयारी हो जाएगी। कोई कोर्स वोर्स लेने की ज़रूरत पड़ेगी भी नहीं आपको, बस मेहनत आपको करनी पड़ेगी। मैं थोड़ा गाइड आपको कर दूंगा कि कौन से टॉपिक आपको करने हैं, लेकिन ओवरऑल मेहनत आपको ही करनी पड़ेगी। जो मैं डेली टास्क आपको दूंगा आपको वो करने पड़ेंगे। सिंपल सी चीज़ तो ये है कि आपको पिनेकल की gs की बुक में पीडीएफ में दे दूंगा मैं, आप इन टास्क को फॉलो भी मत करो, उसको बस शुरू से लेके आखिर तक ख़त्म कर दो। इतना भी आप कर दोगे तो आपके जितने भी जिस टॉपर के बच-, किसी टॉपर के भी जितने मार्क्स आते हैं उतने मार्क्स आपके आ जाएंगे। लेकिन अगर आप अपने हिसाब से उसको ख़त्म नहीं कर पा रहे हो, एक डिसिप्लिन नहीं है, तो इन टास्क की मदद से भी आप जीके को कंप्लीट कर सकते हो। डेली मैं टास्क दूंगा, हर एक बच्चा टास्क कंप्लीट करता है तो सबके साथ मिलके आपके भी टास्क कंप्लीट हो जाएंगे। तो स्ट्रेटजी क्या रहेगी वो मैं आपको बताता हूँ। पिनेकल की जो gs की किताब है उसके अंदर ये सब मेन टॉपिक्स हैं: static GK, history, polity, geography, economics, physics, chemistry, bio. लगभग यही चीज़ें पूछी जाती है अगर जीके सिलेबस में होता है। तो इन सब के अंदर स्टैटिक जीके में 25 टॉपिक्स, हिस्ट्री में 41, 11, 22, 13, 13, 13, 22, इतने सब टॉपिक्स हैं। साथ में करंट अफेयर अलग से है। तो अगर इन टॉपिक्स को जोड़ा जाए तो 160 टॉपिक्स होते हैं टोटल। अगर 60 दिन लिए जाएं, 2 महीने का टाइम लिया जाए, अगर आप 3 टॉपिक्स एक दिन में भी करोगे तब भी आपकी ये किताब पूरी हो जाएगी 60 दिन के अंदर।
दूसरा, अगर आप पेजेस के टर्म में भी देखो इनको तो 654 पेजेस हैं, हर एक दिन 11 पेजेस पढ़ ही सकते हो आप। अगर हर दिन आप 11 पेजेस भी पढ़ोगे तब भी आपकी ये किताब ख़त्म हो जाएगी। अगर आप खुद से डिटरमिन्ड हो, डिसिप्लिन है आपके अंदर, तो यहाँ से वीडियो को छोड़ दो, ये GS की किताब आपको पीडीएफ में मिल जाएगी। बस ये आपके लिए स्ट्रेटजी है। अगर आप खुद से तैयारी कर सकते हो, इस स्ट्रेटजी को लो, हर दिन 3 टॉपिक करो और किताब ख़त्म कर दो। ये आपके लिए मेरा टास्क है। लेकिन अगर आपको कुछ टा, कुछ टास्क जैसा चाहिए, आपको डिसिप्लिन नहीं हो आप और अपने हिसाब से नहीं कंप्लीट कर सकते हो, तो मैं डेली आपको जो जो टास्क दूँ, जो जो टॉपिक्स मैं आपको करने के लिए दूँ, जब मैं आपको बोलूँ टेस्ट देने के लिए आप टेस्ट दो, जब मैं बोलूँ आपको रिवीजन करने के लिए कि आपको ये ये टॉपिक्स का रिवीजन करना है, आपको तब वो आपको रिवीजन अगर आप करोगे, अगर इस तरह से आप चलना चाहते हो और इस तरह से अगर जो आप चलोगे तो तब भी आपका 60 दिन में कंप्लीट हो जाएगा। तो आज से स्टार्ट होने जा रही है ये आपकी स्ट्रेटजी। अब अप्रोच क्या रखनी है आपको? अप्रोच ऐसे रखनी है जैसे मैं 4 टॉपिक आपको डेली दूंगा करने के लिए, 3 टॉपिक के हिसाब से चलेंगे, लेकिन हमें फैक्टर ऑफ सेफ्टी रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि 60 दिन बाद कोई एग्जाम है तो 60 दिन मतलब 60 डे में ही आपका सिलेबस कंप्लीट हो, आपको थोड़ा पहले सिलेबस कंप्लीट करना होगा। तो इसलिए 3 टॉपिक्स मैं पर डे के आपको दूंगा, सॉरी 4 टॉपिक्स मैं आपको पर डे के दूंगा, आपको वो टॉपिक्स कंप्लीट करने हैं। साथ में क्या करना है, जैसे स्टैटिक GK है, स्टैटिक GK का जैसे मैंने आपको टॉपिक दिया म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, तो आपको क्या करना है, चलो स्टैटिक GK तो सीधा याद करने वाला होगा तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे हिस्ट्री है, हिस्ट्री के अंदर मैंने दिया गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, तो ब्रिटिशर्स के टाइम की बात है, तो आपको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के क्वेश्चंस देखने पड़ेंगे और उनके सोल्यूशन देखने पड़ेंगे, उनके आंसर से आपको याद करने पड़ेंगे। लेकिन अगर आप इनको एक, एक माला में पिरो नहीं पा रहे हो सब क्वेश्चंस को, तो इसके साथ साथ मैं आपको जो बहुत अच्छे नोट्स हैं जिनको मैंने भी फॉलो किया है, सौरभ पांडे, सौरभ कुमार पांडे सर के नोट्स, वो भी मैंने प्रोवाइड करा दूंगा मैं आपको। तो आप जैसे मैंने आपको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया ये सब दिया, तो आप इसके क्वेश्चंस देखने के साथ साथ आप सिर्फ वही वाला पार्ट आप उन नोट से पढ़ लोगे और साथ में ये क्वेश्चंस भी कर लोगे। इस तरह से आपको क्वेश्चंस के थ्रू आपको थ्योरी पे जाना है। ऐसा नहीं कि आपको नोट्स पूरे ख़त्म करने हैं, क्योंकि टाइम बहुत कम बचा है। और मैंने ये एनालिसिस किया कि मार्क्स जैसे आप हर संडे टेस्ट दे रहे हो, आज इस बार भी करीब 250 बच्चों ने टेस्ट दिया और उसमें नंबर काफ़ी कम थे, वही एवरेज 10 के आसपास रह जाता है, 50 में से 10 नंबर। इससे मतलब ये मैं भी नहीं देख पा रहा हूँ कि आप लोग इतनी मेहनत कर रहे हो, मैं भी आप लोगों के साथ इतनी मेहनत कर रहा हूँ, डेली मैं आपको टास्क दे रहा हूँ। आज आपका थर्टी फिफ्थ टास्क होगा, लेकिन फिर भी 10 मार्क्स से ऊपर आपके GK के मार्क्स नहीं बढ़ रहे हैं, तो मुझे भी देख के अच्छा नहीं लगता इसके अंदर। तो इसलिए स्ट्रेटजी चेंज करने की ज़रूरत थी और ये स्ट्रेटजी मैंने चेंज की है। आपको इसको फॉलो करना है स्ट्रेटजी को, और आपको क्या करना है, स्टैटिक जो भी मैं आपको टॉपिक दूँ उस टॉपिक को थोड़ा सा पहले उसके क्वेश्चंस देखो। क्वेश्चंस अगर आपके आ, मतलब एक सीक्वेंस में नहीं है तो एक बार नोट्स देख लो, नोट्स से ऊपर ऊपर से पढ़ लो सिर्फ उस टॉपिक को, और फिर क्वेश्चंस देखो, और इस तरह से आपको टॉपिक कवर करना है। अब आपकी अप्रोच क्या रहेगी टॉपिक कवर करने की, जैसे आपने टाइम दिया कि आप GK सिर्फ दो घंटे पढ़ दो घंटे पढ़ोगे, तो आपके चार टॉपिक्स हैं GK के, तो इन चार टॉपिक्स में से आप आधा आधा घंटा दे के मान रहे हो कि आधा घंटा मैं एक टॉपिक दूँ को दूंगा, तो आधे घंटे में जैसे मैंने टॉपिक दिया आपको, जैसे मैंने आपको दिया गांधीयन फेज़, अगर थर्टी मिनट में वो गांधीयन फेज़ ख़त्म नहीं हुआ तो आपको छोड़ देना है वहाँ पे। आपको सिर्फ थर्टी मिनट गांधीयन फेज़ पढ़ना है और उसके बाद उसके क्वेश्चंस करने हैं, सिर्फ इतना ही करना है। आपको सिर्फ एक बेसिक पता होना चाहिए, उससे आपका काम चल जाएगा। तो थर्टी मिनट में ऐसा नहीं है कि दो घंटे लगा के इस पूरे टॉपिक को ख़त्म कर देना, इसके सारे क्वेश्चन कर देने हैं, नहीं। आपको एक बेसिक नॉलेज लेनी है हर एक टॉपिक के बारे में, क्योंकि क्वेश्चन बेसिक से ही आएगा। क्वेश्चन अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आएगा तो कोई भी नहीं कर पाएगा। बेसिक से क्वेश्चन, बेसिक सी नॉलेज आपने ले ली तो आप हर एक क्वेश्चन थोड़ा कॉमन सेंस से भी सॉल्व कर पाओगे। तो थर्टी मिनट आपको उस टॉपिक को देना है, उसमें आपको थ्योरी भी पढ़नी है और उसके क्वेश्चन भी जल्दी जल्दी देखने हैं। ये आपकी अप्रोच रहेगी इसके अंदर। तो इस तरह से डेली टॉपिक्स को करते हुए चलोगे तो बिल्कुल बहुत आराम से साठ दिन से पहले ही पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा आपका। ये जो नोट्स हैं और ये जो किताब है आपको पिन कमेंट में भी मिल जाएगी और टेलीग्राम ग्रुप पे भी मिल जाएगी, THE CIVIL BANDA, वहाँ पर मैं और भी मटेरियल अपलोड करता रहता हूँ। तो पहला पॉइंट हुआ जी GK को कवर करने के लिए पिनिकल GS की ये जो किताब है, पिनिकल जीए की किताब है, उससे मैं चार चार टॉपिक आपको दूंगा और उससे आपको करना है। दूसरा tech non tech booster. Non tech booster क्या है कि ये तो आप कर रहे हो, ये भी PYQ ही कर रहे हो, लेकिन जब एक एग्ज़ाम में ये तो आपने पर्टिकुलर टॉपिक पढ़ा, लेकिन जब एग्ज़ाम में बहुत सारे टॉपिक्स मिक्स होके आते हैं तब आप उसके अंदर क्या कर सकते हो या फिर आपका दिमाग वहाँ पे कितना चलता है, ये भी आपको देखना ज़रूरी है और इसकी आपको प्रैक्टिस भी करनी है। तो इसलिए आपको हर दिन जो PYQ हैं, बहुत PYQ अवेलेबल हैं, SSC CGL के, CHSL के, JE के और बहुत सारे बहुत PYQ आपके पास अवेलेबल हैं, उनको मैं डेली आपको रैंडमली आपको टॉपिक दूंगा। जैसे आज के टास्क में मैं आपको C H S, C P O का टास्क दूंगा, उसके अंदर आपको 25 GK के और 25 Reasoning के क्वेश्चन करने हैं। अब देखो इससे क्या फ़ायदा होगा, 25 GK के क्वेश्चन में क्या होगा, ये 2023 का क्वेश्चन पेपर है, तो इसके अंदर जो करंट अफेयर आया हुआ है वो आपका अभी अगले आने वाले पेपर में भी रिलेवेंट हो जाएगा वो, ठीक है, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट होगा वो। तो आपके 25 GK के क्वेश्चन हो जाएंगे, इसके अंदर करंट अफेयर भी आ जाएगा। अब इन 25 GK के क्वेश्चन में कुछ टॉपिक तो वो होंगे जो मैंने आज दिए और काफ़ी सारे टॉपिक वो भी होंगे जो आपको आगे मिलने वाले हैं। तो आपके पॉइंट्स कहीं कहीं आप सिलेबस, जैसे मान लो ये आपका सिलेबस है, तो इस तरह से ये 25 क्वेश्चन आप करोगे तो कहीं कहीं की आपको नॉलेज मिलेगी, ठीक है। लेकिन जिस टाइम पे आपको पर्टिकुलर वही टॉपिक मिल जाएगा पढ़ने के लिए तो आपकी वो नॉलेज कंप्लीट हो जाएगी। सिर्फ इस पॉइंट की मदद से आप बाकी चीज़ें रिलेट कर लोगे और इसके अराउंड ही आप नॉलेज गैदर कर लोगे। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप पर्टिकुलर टॉपिक्स तो कंप्लीट कर रहे हो, लेकिन साथ में अलग-अलग जगह के भी टॉपिक्स कंप्लीट करोगे तो ओवरऑल आपकी प्रोग्रेस होती रहेगी। तो टेक्नि-, नॉन टेक्निकल बूस्टर का ये फ़ायदा होगा। प्लस आपको एक एग्ज़ाम वाली फीलिंग आएगी हर एक दिन कि आप हर एक दिन एग्ज़ाम को टैकल कर रहे हो। तो जिस दिन आप एग्ज़ाम को टैकल करने जाओगे तो वो आपके लिए ऐसा लगेगा जैसे बहुत ऑर्डिनरी सी चीज़ है, रोज़ तो आप ये क-, काम करते हुए आए हो।
दूसरा, ये जो नॉन टेक्निकल बूस्टर आप अटैम्प्ट करोगे, ये आप एक टेस्ट की तरह नहीं अटैम्प्ट करोगे। टेस्ट देना मतलब अपनी नॉलेज को टेस्ट करना। आप इसको टेक्निकल पैकेज की तरह लोगे। टेक्निकल पैकेज मतलब आप अपनी नॉलेज को बढ़ा रहे हो, नॉलेज टेस्ट नहीं कर रहे हो। उसके लिए आप क्या करोगे कि जैसे ही आप टेस्ट को इसको ओपन करोगे और आप सबमिट कर दोगे तुरंत के तुरंत। सबमिट करने के बाद आप पहले से लेके 25 क्वेश्चन तक जाओगे और हर एक के सॉल्यूशन देखोगे। जो क्वेश्चन आपको आता है उसको तो आप अटैम्प्ट करोगे, लेकिन जो क्वेश्चन नहीं आता है उसका आंसर देखोगे और साथ में सॉल्यूशन देखोगे। आपको क्या करना है इसके अंदर, इसके अंदर आपका होमवर्क ये रहेगा कि जैसे पहला क्वेश्चन आया फंडामेंटल राइट्स के रिलेटेड, ठीक है, कि कोई भी फंडामेंटल राइट्स पूछ लिया कि आर्टिकल 15 किस चीज़ से रिलेटेड है, तो उसके अंदर चार ऑप्शन होंगे। तो इसका आंसर आप, मुझे लगता है फंडामेंटल राइट्स तो पढ़े होंगे, आप इसको टिक कर दोगे, लेकिन साथ साथ जो उसकी थियरी होगी उसकी थियरी को भी आप पूरा देखोगे, उसके अंदर सभी फंडामेंटल राइट्स के बारे में बता रखा होगा, उनको आप कॉपी में नोट डाउन करोगे। तो अभी आप भले मैंने फंडामेंटल टॉपिक आपको, फंडामेंटल राइट्स आपको पढ़ने के लिए नहीं दिया, लेकिन फंडामेंटल राइट्स आपका प्रिपेयर हो गया। जिस टाइम पे मैं पॉलिटी का फंडामेंटल राइट्स दूंगा तो उस टाइम पे वो आपका रिवीजन भी हो जाएगा वहाँ पे। तो आपको नॉन टेक्निकल बूस्टर को भी बिल्कुल सीरियसली लेना है। डेली मैं हर एक दिन रैंडमली आपको पेपर दूंगा, वो आपको अटैम्प्ट करना है। अब ये पेपर आप अटैम्प्ट कैसे कर सकते हो? अब आप अलग अलग टेस्ट सीरीज़ लोगे तो शायद हज़ारों लाखों, लाखों की तो नहीं, हज़ारों की आपकी ये टेस्ट सीरीज़ पड़ जाएगी। आपको सिंपल सा एक काम करना है, टेस्ट बुक पे जाना है, ठीक है, टेस्ट बुक पे जाना है और टेस्ट बुक पे आपको टेस्ट सीरीज़ परचेज़ कर लेनी है। अभी फ़िलहाल सेल चल रही है उसके अंदर, तो आप वहाँ से टेस्ट सीरीज़ परचेज़ करोगे तो जितने भी उसके अंदर टेस्ट सीरीज़ होंगी वो सब आपके लिए ओपन हो जाएंगी। उसके अंदर प्रो वाला लोगे तो उसके अंदर जितने भी PYQ आए हुए हैं SSC के, कोई भी या फिर देश भर में जो भी पेपर हुए हैं टेक्निकल नॉन टेक्निकल, सब के सब ओपन हो जाएंगे आपके सामने। और उसके बाद जब मैं आपको कोई भी टेस्ट दूंगा तो आप डायरेक्टली उस ओपन, उसको ओपन करके आप अटैम्प्ट कर सकते हो। तो अगर टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज़ नहीं है, मैं बिल्कुल हाईली रिकमेंड कर रहा हूँ आपको कि ले लो। अभी फिर भी सेल चल रही है इसके अंदर, वैसे ही सस्ती है और सस्ती मिल जाएगी सेल में। भी आपने एक टॉपिक पढ़ लिया तो वो बिल्कुल बहुत होगा। एक और चीज़ इंपॉर्टेंट, आपको एक कॉपी खरीदनी है। कैसी? ऐसी इतनी मोटी कॉपी खरीद लेना आप इस टाइप से, ठीक है। और इसके अंदर आपको क्या करना है कि आपको अलग-अलग कॉपी बना लेना, ऐसी चार कॉपी अलग से बना लेना, या छोटी-छोटी आठ कॉपी भी बना सकते हो, ठीक है, अपनी मर्जी से आप कर सकते हो। लेकिन एक हर एक चीज़, भले ही आपके पास नोट्स हों, आपने प्रिंट आउट करा लिए हों, आज सोर्सेज ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इस नाम की एक हेडिंग होनी चाहिए आपकी कॉपी के ऊपर, और उसके नीचे जो भी आप इसके बारे में आज सीखोगे आपको उसके नीचे लिखना है। हर बार आपको उठा के किताब उठा के नहीं पढ़नी है। जब मैं आपको रिवीजन के लिए दूंगा कि आज आपको sources of Indian constitution revise करना है तो आप किताब नहीं खोलोगे। आपने जो वो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी थी अपनी कॉपी में, सिर्फ आप वो चीज़ देखोगे और उसको ही पढ़ लोगे। बस इतना ही आपको करना है, क्योंकि GK जितनी बार रिवीजन करोगे उतना ही ज़्यादा अच्छा रिटेन कर पाओगे।
एक बार पढ़ने से एक बार अच्छे से पढ़ लेना, लेकिन उसके बाद बस रिवीजन करना है। तो रिवीजन के लिए आप कॉपी नहीं खोलो, आप कोई किताब नहीं खोलोगे, ये जो आप शॉर्ट नोट्स बनाओगे उसको ही देखोगे। और बिल्कुल भी लापरवाही और कामचोरी इसमें मत दिखाना कि आपने सीधा नोट्स को प्रिंट आउट किया और उस पर हाईलाइट कर ली, ऐसा मत करना। जितना ज़्यादा लिखोगे, जितना ज़्यादा बोल के, जितना ज़्यादा बोलोगे, जितना ज़्यादा देखोगे, उतना ज़्यादा आपको समझ में आएगा भी और रिटेन भी करेगा। तो अलग से शॉर्ट नोट्स बनेंगे हर एक चीज़ के। साठ दिन बहुत होते हैं, साठ दिन में कवर हो जाएगा सब चीज़ें। तो दो घंटे से ज़्यादा नहीं लगाना है इन चारों टास्क के अंदर, और एक अलग से शॉर्ट नोट्स बनानी है। अब बायोलॉजी के एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन सिस्टम को अगर आप पढ़ना चाहते हो तो एवरग्रीन, मैंने Arihant की बुक भी अपलोड कर दी है, उसमें से भी पढ़ सकते हो। लेकिन बस जितने क्वेश्चन कर सको आधे घंटे में उतने कर लेना, अपने शॉर्ट नोट्स में लिख लेना, याद करने की कोशिश करना, याद ना भी हो तो लिखे होने चाहिए। उसके बाद अगली बार जब आप रिवीजन करने आओगे तो सिर्फ उस छोटी सी कॉपी को देखोगे, फिर आप ये क्वेश्चंस नहीं देखोगे पिनेकल से, ठीक है। इतनी बात का ध्यान रखना, रिवीजन के लिए भी मैं देता रहूँगा टॉपिक। तो आपको चार टॉपिक ये करने हैं। नॉन टेक्निकल बूस्टर में आपको SSC CPO test series आपको ओपन करनी है, आपको सीधा डालना है SSC सीपीओ, ठीक है, या फिर SSC CGL भी डालोगे तो तीन चार टेस्ट सीरीज खुल जाएगी। तो सीपीओ वाले पे क्लिक कर देना है आपको। उसमें CISF twenty third July two thousand twenty three shift two, यही पेपर आपको अटैम्प्ट करना है। कैसे करोगे, टेस्ट बुक में जाओगे, ठीक है, टेस्ट बुक जाओगे, उसके बाद सीधा सीपीओ में जाओगे और उसके बाद ये पेपर को अटैम्प्ट कर दोगे। पेपर को टेस्ट की तरह नहीं अटैम्प्ट करना है, सीधा सबमिट कर देना, फिर उसके सॉल्यूशन देखने हैं। दोबारा से बता दूं, टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज नहीं है तो सेल है अभी भी, ले सकते हो। अगर और छूट चाहिए उस पर तो टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए ये वाला कोड यूज़ कर सकते हो, नहीं तो सीधा कोड डालने में दिक्कत हो रही है तो सीधा लिंक पे क्लिक करना, वहाँ पे आपके पास ओपन हो जाएगा डायरेक्ट। अब आते हैं टेक्निकल के ऊपर। टेक्निकल में आपको पहला सॉइल, सीपेज थ्रू सॉइल, इसके सिर्फ SSC JE के PYQ करने हैं, कोई नोट्स में पढ़ने की कुछ जरूरत नहीं है, सिर्फ SSC JE के PYQ करना। और PYQ करने का मतलब ये नहीं कि रट लिया, जो भी क्वेश्चन है उसके कॉन्सेप्ट याद होने चाहिए। कॉन्सेप्ट समझने के लिए नोट्स पे जा सकते हो, अलग से नोट्स खोल के इस पूरे चैप्टर को करने की ज़रूरत नहीं है। जिस चैप्टर को करने की ज़रूरत होगी वो मैं आपको अलग से बताऊंगा। जैसे आरसीसी का limit state of collapse in shear, इसको आपको जसपाल सर के नोट से पढ़ना है। अब मैं आपको एक एक पेज बताऊंगा जो आपको पढ़ना है, जो पेज नहीं पढ़ना है, जो इरिलेवेंट है ऑब्जेक्टिव के हिसाब से, वो मैं आपको छुड़वा दूंगा। आपको क्या करना है, जसपाल सर के वो पेजेस पढ़ने हैं इस इस चैप्टर के जो मैं आपको बताऊंगा, और उसके बाद फिर SSC JE के PYQ अटेम्प्ट करने हैं। तो ये नोट्स भी आपको डायरेक्टली लिंक में मिल जाएंगे। आपके पास कोई और नोट्स हैं तो उनके पेजेस मैं नहीं बता पाऊंगा, उनको आपको अपने आप से डील करना पड़ेगा। इन नोट्स से मैं आपको बता सकता हूँ कौन से पेज आपको पढ़ने हैं। तो नोट कर लो आप पेज। मेरी पीडीएफ में पेज नंबर 124 से ओपन हो रहा है, चैप्टर का नाम शेयर दे रखा है। अब आपके उसमें पीडीएफ का पेज नंबर कुछ और हो तो उसके हिसाब से मैनेज कर, कर लेना। मैं इस 124 को, मैं इस चीज़ को एज्यूम कर रहा हूँ कि शेयर जो लिखा हुआ है page number, I mean topic, वो 124 पेज पे है। तो आपको ये जो 124 पेज है ये पूरा पढ़ लेना है, कुछ रटने की ज़रूरत नहीं है, समझने की कोशिश करना। समझ में ना आए तो मैंने एक वीडियो बना रखी है, उसको देख सकते हो, बाकी समझ में आ जाएगा। पेज नंबर 124, 125 लाइटली पढ़ना, समझ में ना आए छोड़ देना, बिल्कुल कुछ ऐसा नहीं है, बस समझने की एक बार कोशिश जरूर करना।
उसके बाद 126 भी बस समझने की कोशिश करना। 126 पेज में आपके पास ये shear stress variation, shear stress variation ये है राइट साइड पे, इसको आपको ये डायग्राम है इसको रट लेना है, ये बिल्कुल क्वेश्चन की तरह आता है। उसके बाद पेज नंबर 127 आ, पढ़ना है, बस जस्ट ऊपर ऊपर से एक बार पढ़ लेना। टाइप्स ऑफ क्रैक्स को आपको बहुत अच्छे से समझना है इसको। फिर 128, ठीक है, आपने मोर सर्कल पढ़ा होगा तो समझ में आ जाएगा। 128 को अच्छे से ध्यान से पढ़ना है पूरा, क्योंकि एक एक चीज़ इसके अंदर इंपॉर्टेंट है, एक एक पेज पॉइंट जो है इसका ऑब्जेक्टिव की तरह पूछा जाता है। पेज नंबर 129 जस्ट देख लेना, ठीक है, जस्ट देख लेना इसको, रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस पढ़ लेना इसको। पेज नंबर 130, 130 देख लेना। अब जो डिफरेंट टाइप ऑफ फेलियर है इसको एक एक को बहुत अच्छे से समझना है आपको। डायगोनल टेंशन फेलियर बहुत अच्छे से समझना है, फ्लेक्सरल शेयर फेलियर देखना है बहुत अच्छे से, डायगोनल कंप्रेशन फेलियर, तीनों को देखना है बहुत अच्छे से, बार बार पढ़ के देखना है इसको। फिर शेयर ट्रांसफ़र मैकेनिज्म है, बस ऊपर ऊपर से देख लेना, याद वाद करने की कोई ज़रूरत नहीं, याद ना भी हो कुछ भी, कोई वैल्यू रख, याद रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ देख लेना कि शेयर ट्रांसफ़र फेलियर क्या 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 होता है, किस तरह से हम शेयर ट्रांसफ़र होती है। पेज नंबर वन थर्टी और वन थर्टी टू देख लेना, बस ऊपर ऊपर से देख लेना, अच्छे से पढ़, पढ़ना ना भी चाहो कोई दिक्कत नहीं है। Page number 132, page number 133 फालतू की वैल्यू दे रखी है, याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस देख लेना ऊपर ऊपर से, सिर्फ ऊपर ऊपर से देखना है। 133 जो पेज बहुत इंपॉर्टेंट है, याद करना है, वो मैंने आपको अलग से बता दिया। Page number 134 actual shear stress distribution याद करना है, बहुत अच्छे से समझना है। पेज नंबर 134 का जो राइट वाला पार्ट है उसके अंदर एक, एक चीज़ डेराइव करके दिखा रखी है, ठीक है, वो आपको डिराइव करना सीखना नहीं है, ठीक है, समझने की कोशिश करना, नहीं आए तो कोई बात नहीं, कुछ ऐसा ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस फॉर्मूला आपको याद रखना है कि टाउ की value V U is equal to V U minus M U by D tan beta upon B D होती है। मतलब कि अगर बीम ऐसा नहीं है, बीम मान लो आगे जाते जाते उसकी डेप्थ कम हो रही है, तो हमारे पास जो फॉर्मूला होता है वो V U upon B D की जगह यहाँ पे वो चेंज हो जाता है, वो हो जाता है V U upon plus minus M upon D tan beta upon B D, ये हमारे पास टो की वैल्यू हो जाती है। अब इसको ऐसे समझो कि मान लो ये कैंटिलीवर बीम है आपका, कैंटिलीवर बीम है और आगे जाते जाते इसकी डेप्थ जो है कम हो रही है, आगे जाते जाते डेप्थ कम हो रही है, तो इसका जरा पहले बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बना दो। तो मान लो यहाँ पे यूडीएल था तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम हुआ ये, आगे जाते जाते बेंडिंग मोमेंट क्या हो रहा है कम, डेप्थ भी कम हो रही है, मतलब बेंडिंग मोमेंट कम हो रहा है तो डेप्थ भी कम की रिक्वायरमेंट है वो कम ही हो रही है, तो इसका मतलब शेयर स्ट्रेस जो होगी इसके अंदर रिक्वायरमेंट कम ही होगी, ठीक है, तो यहाँ पे माइनस आएगा। अगर इसका उल्टा होता कि मान लो ये सिंपली सपोर्टेड बीम होता, ठीक है, और इसके अंदर क्या होता कि आगे जाते जाते डेप्थ जो है कम हो रही होती, तो इसके अंदर जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम होता है वो ये होता है। अब बेंडिंग मोमेंट डायग्राम क्या हो रहा है, इधर जाते जाते बेंडिंग मोमेंट जो है बढ़ रहा है और आगे डेप्थ हो रही है कम, मतलब दिक्कत वाली बात है। बेंडिंग मोमेंट तो बढ़ रहा है लेकिन डेप्थ हो रही है कम, तो इसका मतलब शेयर स्ट्रेस इसके अंदर ज़्यादा आएगी, तो उसके अंदर प्लस वाला फॉर्मूला आएगा। बस ये ये फॉर्मूला याद कर लेना और ये देख लेना प्लस माइनस कब आता है। उसके अलावा डायग्राम आपको डेरिवेशन याद करने की कोई ज़रूरत नहीं, समझने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। आगे चलेंगे, इसके अंदर टाउ सी मैक्स की वैल्यू जो है ये आप याद करने की कोशिश करोगे, ना याद हो तो फॉर्मूला है point six three one under root F C के। उसके बाद पेज नंबर वन थर्टी सिक्स समझने की कोशिश करेंगे इसको। One thirty six page number important है, लेफ्ट वाली साइड, राइट वाली साइड को पढ़ लेंगे, क्रिटिकल सेक्शन कब होता है। उसके बाद वन थर्टी सेवन बस देख लेंगे एक बार, और डायग्राम है एक बार देखने की समझने की कोशिश कर लेंगे, डायरेक्टली ऑब्जेक्टिव आ, आ जाता है। वन थर्टी एट पेज डिज़ाइन का क्राइटेरिया दे रखा है, बस एक बार देख लेंगे, इसका कोई भी न्यूमेरिकल सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वन थर्टी एट और वन थर्टी नाइन पेज, बस अब इतना देख लेंगे, उसके बाद छोड़ दोगे, आगे आगे करने की जरूरत नहीं है। वन थर्टी नाइन पेज तक कर लेना, वर्टिकल स्टीरअप्स वगैरह ये सीधा आपको सब चीज़ें आपको ऑब्जेक्टिव में समझ में आ जाएंगी, यहाँ से समझने की कोशिश मत करना बिल्कुल भी, बेंटअप बार्स वगैरह बिल्कुल छोड़ देना। वन थर्टी नाइन पेज के बाद आप कोई भी पेज नहीं पढ़ोगे आगे, अगर कोई पेज पढ़ने वाला होगा मैं बता देता हूँ आपको, वन थर्टी नाइन पेज के बाद आप कोई पेज नहीं पढ़ोगे, कोई भी क्वेश्चन आप अटैम्प्ट नहीं करोगे जो इसके अंदर कन्वेंशनल दे रखे हैं, बिल्कुल छोड़ दोगे, टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। सीधा आप आओगे पेज नंबर वन फिफ्टी पे, उसके अंदर पी वाई क्यूज़ दे रखे हैं, उनको अटैम्प्ट करने की कोशिश करोगे और वहाँ से आप सीखोगे कुछ भी जो भी आपको सीखना होगा। बस उसका बॉन्ड एंड डिटेलिंग आ जाएगी, यहाँ पे छोड़ देना आपको। वन फिफ्टी वन पेज तक आपको करना है और उसके बाद सीधा आप SSC JE के पी वाई क्यू अटैम्प्ट करोगे। तो ये आपका आज का टास्क है। GK वाले बच्चों को मैंने बता दिया अपना टास्क, और जो दो SSC JE की तैयारी कर रहे हैं तो वो दोनों चीज़ें करेंगे। जितनी भी चीज़ें हैं वो सब अपलोड कर दूंगा मैं टेलीग्राम ग्रुप पे THE CIVIL BANDA, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में। So that's all for this video, thank you.